studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों एक बहुत बड़ी खबर आ रही है जिसके बारे में आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए। देखिए, केंद्र सरकार ने, इनफैक्ट Sports Ministry ने यहां पर जो WFI का इलेक्शन है उसको रद्द कर दिया है। WFI क्या है? Wrestling Federation of India, जिनकी जिम्मेदारी होती है देश में जो रेसलिंग होता है, फिर वहां से जो प्लेयर्स हैं वो चुनकर कॉमनवेल्थ गेम्स, ओलंपिक्स में जाते हैं, तो ये जिम्मेदारी WFI की होती है। लेकिन पिछले कई महीनों से आपने देखा होगा कि ये काफी विवाद में रहा था। इसका मेन कारण है, ये आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो, Brij Bhushan singh, इनके ऊपर यहां पर कई सारे आरोप लगे हुए, मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। लेकिन हुआ क्या था, अभी चार दिन पहले की बात है, उनके काफी करीबी, Brij Bhushan के जो करीबी हैं, राइट साइड में आप देख सकते हो Sanjay Singh, वो यहां पर नए प्रेसिडेंट चुने गए। और इसको लेकर आपने देखा कैसे यहां पर जो साक्षी मलिक हैं वो सामने आई और उन्होंने कहा कि मैं संन्यास ले रही हूं रेसलिंग से, मैं यहां पर नहीं देख सकती, उनके करीबी जो हैं वो WFI को चलाएं। उसके बाद बजरंग पुनिया, उन्होंने भी यहां पर अपना जो मेडल है वो प्रधानमंत्री के घर के सामने रख के आ गए। तो इसकी वजह से अब क्या हुआ है कि यहां पर जो खबर आई है कि Sports Ministry ने WFI का जो इलेक्शन हुआ था उसको एक तरह से सस्पेंड कर दिया, उस बॉडी को सस्पेंड कर दिया है। और जो Sanjay Singh आप देख रहे हो वो अभी अपना जो कार्य कर रहे थे WFI के प्रेसिडेंट के तौर पर वो नहीं कर पाएंगे। तो इसको हम देखेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, यहां पर Sports Ministry ने क्या हवाला दिया है, क्या रीजन दिया है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर से हमारा जो बैच है प्रीलिम्स क्रैक करने का वो स्टार्ट हो रहा है, जिसके तहत आपको जो पूरा रिवीजन होता है, जो पूरा कोर्स होता है वो कराया जाएगा। इसके अंदर टेस्ट सीरीज सब कुछ मिलेगा ताकि आपका प्रीलिम्स क्रैक हो सके। और मान लीजिए अगर आपको फाउंडेशन चाहिए, जैसे कि प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू पूरी तैयारी करनी है upsc की, तो वो हमारा आप ले सकते हो, वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। You have to just go to our website या फिर ऐप पर या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है code ANKITLIVE. ANKITLIVE code इस्तेमाल करने से कोई भी अगर आप बैच लेते हो स्टडी आईक्यू पर तो आपको Maximum discount मिलता है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, एक मेजर डेवलपमेंट जैसा मैंने बताया, Sports Ministry ने डिसाइड किया है कि जो Wrestling Federation of India का जो अभी न्यूली इलेक्टेड बॉडी है, जिसमें प्रेसिडेंट चुने गए, वाइस प्रेसिडेंट चुने गए, जो पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं ना, जो उसको चलाते हैं, जो चुने गए हैं, अभी इलेक्शन हुआ था उनके बीच में, जिसमें देश भर के जितने भी राज्य हैं जहां पर रेसलिंग से रिलेटेड चीजें होती हैं, जो बॉडीज हैं वो पार्टिसिपेट करती हैं। और वो जो पूरा चुनाव हुआ था उसको कहीं ना कहीं अभी के लिए Sports Ministry ने यह कहा है कि हम उसको सस्पेंड कर रहे हैं। और यहां पर जो हवाला दिया गया है वो दिया गया है रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो नहीं किए गए। अब वो क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस थे मैं आपको आगे बताता हूं, लेकिन यहां पर मैं आपको एक चीज बता दूं, जो Sanjay Singh हैं जो प्रेसिडेंट बने हैं, जो Brij Bhushan के काफी करीबी हैं, उन्होंने प्रेसिडेंट का जो चुनाव है वो सैंतालीस से जीत लिया था। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को खबर आई थी, रिजल्ट आया था और कहा गया कि चालीस वोट उनको मिले हैं और उनके ओपोनेंट को सात वोट मिले हैं, और इसीलिए Sanjay Singh जो है वो प्रेसिडेंट के तौर पर चुने गए। अब देखिए, जैसे ये खबर आती है कि यहां पर सस्पेंड कर दिया गया है पूरे बॉडी को, तो उनसे यहां पर सवाल पूछा गया कि, तो उन्होंने कहा कि देखिए अभी तक मेरे पास कोई खबर नहीं है, मुझे इसके बारे में पता नहीं है, मैं फ्लाइट में था, जब मैं ये सारी चीजें देखूंगा तभी यहां पर रिस्पॉन्ड कर पाऊंगा। खैर, अब क्वेश्चन यहां पर सबसे पहला आपके मन में यह आएगा कि Sports Ministry ने ऐसा क्यों किया, क्या हुआ है। देखो, ये जो न्यूली इलेक्टेड बॉडी है इसमें बताया जा रहा है कि इन्होंने रूल्स रेगुलेशंस का पालन नहीं किया है। अब क्या रूल्स एंड रेगुलेशन, देखिए यहां पर Sports Ministry ये कह रही है कि जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है, जो इलेक्टेड बॉडी है, उनको established legal and procedural norms को फॉलो करना चाहिए था और उन्होंने वो नहीं करके जो Wrestling Federation of India का कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस है और साथ ही साथ जो नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट कोड का प्रोविजंस है उसका वॉयलेशन किया है। बेसिकली मैं आपको एग्जैक्ट बताता हूं डिटेल में क्या हुआ था कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को जैसे ही यहां पर वो चुनाव जीते Sanjay Singh, ठीक है, उनकी तरफ से यह अनाउंस कर दिया गया कि अंडर 15 और अंडर 20 का जो नेशनल्स है, मतलब कि नेशनल्स क्या होता है कि यहां पर जो रेसलर्स हैं वो आपस में फाइट करते हैं और उसके हिसाब से फाइनली डिसाइड होता है कि जो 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 इंटरनेशनल चैंपियनशिप होगा या फिर जो भी गेम्स होते हैं तो भारत की तरफ से कौन रिप्रेजेंट करेगा, तो वो भारत में जब नेशनल्स वाला गेम्स होता है उसके हिसाब से डिसाइड किया जाता है। अब देखिए हुआ क्या, वो यहां पर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को चुने गए और उसी दिन यह अनाउंस कर दिया गया कि दिसंबर एंड तक जो अंडर 15 और अंडर 20 का नेशनल्स है वो कंडक्ट किया जाएगा। अब क्या है कि रूल्स और रेगुलेशन ये कहता है कि आपको कम से कम 15 दिन का समय देना चाहिए रेसलर्स को। जैसे कि मान लो अगर मैं रेसलर हूं और मुझे मुझे लगता है कि मैं इंटरनेशनल लेवल पर खेलूंगा तो मुझे पहले नेशनल्स जो होता है उसको क्लियर करना होता है और इसके लिए मुझे समय मिलना चाहिए एटलीस्ट 15 दिन का, ये रूल्स कहता है। लेकिन मुझे अचानक से बोला जाए कि अगले 5 दिन के बाद ही यहां पर नेशनल्स है, तो क्या आप अपने आप को रेडी कर पाओगे? तो Sports Ministry ने कहा है कि ये सारे जो रूल्स हैं इसका वॉयलेशन किया गया है। इनफैक्ट यहां पर आप देख सकते हो बताया जा रहा है कि Wrestling Federation of India का जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके अंदर आर्टिकल 11 वो ये कहता है कि कम से कम 15 दिन का समय देना चाहिए रेसलर्स को और साथ ही साथ जब भी यहां पर एग्जीक्यूटिव कमेटी की जो जो मीटिंग होती है उसके अंदर वन थर्ड रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं यहां पर दोनों का वॉयलेशन हुआ है कि जो एग्जीक्यूटिव कमेटी के द्वारा जो डिसीजन लिया गया है उसमें प्रॉपर उस समय रिप्रेजेंटेशन नहीं था, तब यहां पर डिसीजन लिया गया होगा। तो ये सारी चीजें, इनफैक्ट ये भी बोला गया है कि जब भी इमरजेंसी मीटिंग भी होती है एग्जीक्यूटिव कमेटी की तो उस समय भी कम से कम आपको 7 दिन का समय देना पड़ता है और जो कोरम होता है वो वन थर्ड होता है, मतलब कम से कम जो पूरी बॉडी है उसके वन थर्ड लोग उस समय प्रेजेंट होने चाहिए। तो इसका वॉयलेशन हुआ है जिसकी वजह से Sports Ministry ने कह दिया है कि हम ये जो इलेक्टेड बॉडी है इसको सस्पेंड करें। हाँ, एक और चीज ध्यान रखिएगा, कई लोग सोच रहे हैं शायद ये टर्मिनेट हो गया, मतलब क्या ये पूरा जो फेडरेशन है Wrestling Federation of India उसको क्या पूरी तरह से खत्म कर दिया गया? नहीं, ऐसा नहीं है। यहां पर फर्दर ऑर्डर तक, मतलब जब तक सरकार का दूसरा निर्देश नहीं आ जाता तब तक उनको सस्पेंड किया गया है। हो सकता है कि शायद इसी बॉडी को वापस से स्टार्ट किया जाए या फिर कुछ और होगा, नया चुनाव होगा, वो अभी के लिए कुछ नहीं पता। लेकिन सरकार ने कहा है कि अभी के लिए हम उसको सस्पेंड कर रहे हैं। यहां पर जो प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट जो भी चुनकर आए हैं वो अपना जो भी वो कर रहे थे Wrestling Federation of India में, वो फर्दर कुछ नहीं कर सकते। और यहां पर जो सारी पावर है वो अभी के लिए Sports Ministry के पास आ चुकी है। अब देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि ये इतना मायने क्यों रखता है, why does it matter so much. देखिए आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाना होगा। सबसे पहले जनवरी में यहां पर जो जो आरोप है वो Brij Bhushan सिंह के ऊपर लगता है। यहां पर जो विनोश विनेश फोगाट, बजरंग पुनिया, साक्षी मलिक, ये कई सारे रेसलर्स एक साथ आते हैं दिल्ली पर, वहां पर जंतर मंतर पर आपको याद होगा उनके द्वारा प्रोटेस्ट किया जाता है, कई पॉलिटिकल पार्टीज भी उनके साथ आ जाती हैं और उनका यह कहना होता है कि देखिए Brij Bhushan जो सिंह हैं वो फीमेल रेसलर्स के साथ सेक्सुअल हैरेसमेंट कर रहे थे, उन्होंने आरोप लगाया, ठीक है। और इसी को लेकर फाइनली बहुत सारा एफआईआर दर्ज किया गया। पहले तो क्या हो रहा था, एफआईआर दर्ज नहीं किया जा रहा था। फाइनली यहां पर प्रोटेस्ट वगैरह करने के बाद, बहुत जद्दोजहद करने के बाद एफआईआर को यहां पर दर्ज किया गया। और इस समय मामला मैं आपको बता दूं राउज एवेन्यू कोर्ट के अंदर चल रहा है Brij Bhushan सरंग Brij Bhushan सिंह को लेकर। और साथ ही साथ उसके साथ क्या हुआ कि Brij Bhushan उस समय प्रेसिडेंट थे डब्ल्यूएफआई के, तो उनको उनके पद से हटा दिया जाता है मार्च में। ऑल्दो उनका जो टेन्योर है वो भी खत्म होने वाला होता है, लेकिन उसके पहले ही उनको उस पद से हटाया जाता है, रिमूव किया जाता है। और इसके साथ साथ यहां पर जो टॉप रेसलर्स हैं वो होम मिनिस्टर अमित शाह जी और स्पोर्ट्स मिनिस्टर अनुराग ठाकुर जी के साथ यहां पर बातचीत करते हैं, उनसे मिलते हैं। और यहां पर जो रेसलर्स हैं उन्होंने ये कहा कि हमने जब बातचीत की तो हमें यहां पर भरोसा दिया गया है कि जो अगला चुनाव होगा डब्ल्यूएफआई का, उसमें Brij Bhushan का कोई भी करीबी या फिर जो फैमिली मेंबर है वो इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेगा इलेक्शन में। मतलब कि यहां पर जो टॉप रेसलर्स हैं उनका बेस्ट, उनका दो ही डिमांड था। उनका ये डिमांड था कि एक तो इनको इनके पद से हटाया जाए और उनका कोई साथी यहां पर जो है वापस से डब्ल्यूएफआई का पद ना संभाले, प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट का। और इसके साथ साथ उनका कहना था कि इनके ऊपर जो केस है वो चलना चाहिए। तो वो सारी चीजें ठीक से चल रही थी, लेकिन अब क्या होता है अचानक से ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को, अभी चार दिन पहले मैंने आपको बताया, यहां पर खबर आती है कि Brij Bhushan के जो करीबी हैं, अब आप देख सकते हो यहां पर, इनफैक्ट चौंकाने वाली बात थी, मैं जब टीवी में देख रहा था आप देख पाओगे ये Brij Bhushan है और जो जीते हैं प्रेसिडेंट का इलेक्शन ये Sanjay Singh है। अब आप पिक्चर में ध्यान से देखोगे ना तो ज्यादा सेलिब्रेशन यहां पर Brij Bhushan के साथ हो रहा है। ये आप देख सकते हो गले में माला वगैरह Brij Bhushan को अच्छे से पहनाया गया है। और Brij Bhushan का देखिए उस समय कहना क्या था, जब यहां पर Sanjay Singh वो चुनाव जीते सैंतालीस से, तो यहां पर उनका कहना था कि दबदबा तो है और दबदबा रहेगा। तो कहीं ना कहीं ये इशारा था कि जो Sanjay Singh ये चुनाव जीते हैं वो दोनों काफी ज्यादा करीबी हैं, पार्टनर्स हैं, और इसी की वजह से कुछ खास बदला नहीं है। यहां पर जस्ट एक नया इलेक्शन हुआ है, अल्टीमेटली जो पुराने ऑफिस बेयरर्स वगैरह हैं वो सब पहले के ही हैं, तो ऐसा कुछ यहां पर बदला नहीं है। और देखो यहां पर एक और भी चीज है, यहां पर कई एक्सपर्ट्स का यह भी कहना था, मैं देख रहा था कि जो टॉप रेसलर्स हैं उनको पहले ही प्रोटेस्ट कर देना चाहिए। मतलब जब इलेक्शन चल रहा था तब उनको पता था कि यहां पर जो Sanjay Singh है वो करीबी हैं Brij Bhushan के, तो वो पहले ही इसको लेकर प्रोटेस्ट कर देते, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने कहा था कि जब हम अमित शाह जी से और अनुराग ठाकुर जी से मुलाकात किए थे तो उन्होंने भरोसा दिया था कि उनका कोई भी करीबी यहाँ पर इलेक्शन में खड़ा नहीं होगा, तो फिर कैसे यहाँ पर ये खड़े हो गए? तो ये पहला प्रश्न उठता है। तो फाइनली क्या हुआ कि जब ये सब कुछ हुआ ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को, उसी शाम क्या होता है कि साक्षी मलिक वो यहां पर आती हैं, मीडिया से बात करती हैं और आप देख सकते हो पिक्चर में वो अपना जो बूट्स हैं वो निकाल कर रख देती हैं। वो कहती हैं कि मैं यहां से संन्यास ले रही हूं, मेरे से अब नहीं हो पाएगा। काफी फूट फूट कर वो रो रही थी। और उसी के साथ साथ जो ओलंपिक ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं बजरंग पुनिया, वो भी क्या करते हैं, वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के रेसिडेंट की तरफ जा रहे होते हैं और फुटपाथ पर ही अपना जो मेडल है आप देख सकते हो इस तरह से, मेडल क्या है, ये पद्मश्री है एक्चुअली। तो पद्मश्री वो सरकार को वापस देने का निर्णय लेते हैं। उनको कहना होता है कि हमें यहाँ पर जस्टिस नहीं मिल पा रहा है। तो अब देखते हैं दोस्तों कि यहाँ पर जो रीजंस दिए गए हैं Sports Ministry की तरफ से और अचानक से ये चीज बदला है, क्योंकि काफी आपने देखा होगा मीडिया में काफी लोग यहाँ पर जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनके साथ आ रहे थे, तो क्या इसकी वजह से सरकार का माइंडसेट जो है वो चेंज हुआ है, क्या हुआ नहीं पता, बट जो भी खबर थी I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम रेसलिंग की बात करें, क्या आप बता सकते हो दुनिया में पहला ऑर्गेनाइज्ड नेशनल रेसलिंग टूर्नामेंट ये कौन से देश में हुआ था? और इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया upsc की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।